अस्सलामुअलैकुम। आज हम बनाएंगे Chicken Wings Fry। बहुत टेस्टी बनकर तैयार होंगे। घर पर रखे हुए बेसिक से इंग्रेडिएंट से बहुत टेस्टी डिश आप खुद से बना सकते हैं। और इसके साथ हम एक मज़ेदार सी चटनी बनाएंगे जिसके साथ इनका टेस्ट दुगना हो जाएगा। तो चलिए इनको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले चिकन की ब्राइनिंग कर लेंगे। ये स्टेप ऑप्शनल होता है, लेकिन चिकन में अंदर तक टेस्ट जाता है। मैंने पहले से इसमें नमक और सिरका लगा कर रख दिया था। इतना पानी लीजिएगा कि चिकन उसमें डूब जाए और एक टेबल स्पून नमक डाल लीजिएगा और दो तीन चम्मच सिरका डालकर इसको एक घंटे के लिए छोड़ दीजिएगा। जितना टाइम है उस हिसाब से आप छोड़ सकते हैं। तो ये स्टेप मैं पहले से कर चुकी हूँ, तो बस अब मैं इसको अच्छे से धो लूँगी। तीन चार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे और इसको अब एक बोल के अंदर ट्रांसफ़र कर लेंगे। धुले हुए चिकन को हमें एक बोल में ट्रांसफ़र कर देना है। एक टीस्पून पीली मिर्च डालेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा, लाल मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा दीजिएगा। एक टीस्पून लाल मिर्च डाल देंगे। एक टीस्पून डालेंगे इसमें नमक, एक टीस्पून धनिया का पाउडर, आधा टीस्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक टीस्पून चाट मसाले का पाउडर और आधा टीस्पून गरम मसाले का पाउडर। यहाँ पर नमक मिर्च अपने टेस्ट के हिसाब से आपको डालनी है। और एक नींबू का रस डाल देंगे, तकरीबन एक टेबल स्पून नींबू का रस का इस्तेमाल करेंगे। अच्छे से निचोड़ देंगे इसको। और एक टेबल स्पून डालेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट और चार पांच हरी मिर्चों का पेस्ट डाल देंगे। तो हरी मिर्च को दरदरा सा पीस लेंगे, बग़ैर पानी डाले पीसिएगा या फिर मिनिमम पानी डालेगा। और हरी मिर्च का टेस्ट फ्राई चिकन में बहुत अच्छा आता है। अब खूब अच्छे से मिलाकर इसको हमें रख देना है मैरिनेशन के लिए। मिक्सिंग बहुत अच्छे से कीजिएगा और मैरिनेशन के लिए रख दीजिएगा कम से कम एक घंटे के लिए। टाइम ज़्यादा है तो आप ज़्यादा टाइम के लिए भी रख सकते हैं, क्योंकि विंटर्स है, मैंने इसको काउंटर पर ही छोड़ दिया था। गर्मियाँ हैं तो फिर फ्रिज के अंदर रखिएगा। थोड़ा सा red orange food colour भी डाल देंगे, शुरू में ही डाल लीजिएगा, मैंने बाद में डाला है। दो से तीन चम्मच दही डालेंगे, ज़्यादा दही नहीं डालेंगे, लेकिन दो से तीन चम्मच जाएगा इसमें। ये बेसन वगैरह को बाइंड करने में मदद करेगा। आप दही की जगह पर अंडे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब दो टेबल स्पून डाल देंगे इसमें कॉर्नफ्लावर और वन बाय फोर कप यानी कि तीन से चार टेबल स्पून डाल देंगे इसमें बेसन। बेसन भुना हुआ नहीं है, कच्चा ही है। अब बहुत अच्छे से इसके मिक्सिंग करनी है, क्योंकि हमने दही डाला था तो सारे इंग्रेडिएंट्स बहुत अच्छे से इसमें मिक्स हो जाएंगे। आपने दही नहीं डाला है तो आप अंडा यूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ पर खूब अच्छे से मसाले कोट हो चुके हैं चिकन के हर पीस पर। अब हमें एक एक चिकन का पीस उठाना है और एकदम प्रॉपर मीडियम हॉट तेल में इसको डालना है। तेल आपका प्रॉपर गर्म होना चाहिए, बिल्कुल भी ठंडा नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। लेकिन हाँ, बहुत तेज़ गर्म भी नहीं होना चाहिए, मीडियम हॉट होना चाहिए। अब जब आप इसमें चिकन के पीसेस डाल दें तो फ़ौरन टच मत कीजिएगा। जब मसाला उनके ऊपर फर्म हो जाए उसके बाद ही आपको इनकी साइड्स को बदलना है, यानी कि चालीस पचास सेकंड के बाद आप इनकी साइडों को बदलिएगा। और यहाँ पर चिकन को मैं दो बैचेस में फ्राई कर रही हूँ, जिससे कि जो ऑयल का टेम्परेचर है वो मेंटेन रहेगा।
और अब हमें साइड्स को बदलते हुए मीडियम फ्लेम पर इनको फ्राई करना है सात से आठ मिनट के लिए, क्योंकि छोटे पीसेस हैं, chicken wings हैं तो सात आठ मिनट में बहुत आसानी से गल जाते हैं। हाँ, अगर बड़े पीसेस होते हैं तो वो दस से बारह मिनट का वक्त ले लेते हैं। अच्छा, सेम प्रोसेस है ना, आप जो नॉर्मल चिकन के पीसेस होते हैं ना उसको भी फ्राई कर सकते हैं। सेम आपको यही Ingredients यूज़ करना है, यही मसाला यूज़ करना है। लेकिन आज मैंने Chicken Wings Fry बनाए हैं जिनका टेस्ट एक अलग ही तरह का आता है, बहुत अच्छे लगते हैं ये। और बस खूब अच्छे से जब इनमें कलर आ जाएगा, सात आठ मिनट हो जाएंगे, हमें इनको बाहर निकाल लेना है। इस पॉइंट पर अब आपको इसको 10 मिनट के लिए ऐसे ही काउंटर पर छोड़ देना है। उसके बाद हम इसको डबल फ्राई करेंगे। वैसे तो ये इसी टाइम पर सर्व करने के लिए तैयार हैं, लेकिन डबल फ्राई करने से ये एक्स्ट्रा क्रिस्पी हो जाते हैं। तो जब तक ये थोड़े से ठंडे हो रहे हैं, 10 मिनट के लिए मैं इनको छोड़ दूंगी। इधर हम चटनी बना लेते हैं इनके साथ सर्व करने के लिए। तीन चार हरी मिर्च ले लेंगे, एक मुट्ठी हरा धनिया ले लेंगे, एक लहसुन का क्लोव ले लेंगे, छोटे हैं तो दो ले लीजिएगा, एक चौथाई टीस्पून ज़ीरा, एक चौथाई टीस्पून chat masala और आधा टीस्पून नमक इसमें डाल देंगे। दो से तीन चम्मच डालेंगे इसमें दही। दही का टेस्ट chickenfry के साथ सर्व करने वाली चटनी में बहुत अच्छा आता है, तो दो तीन चम्मच दही डालकर बग़ैर पानी डाले इसको पीस लेंगे। और ये chickenfry के साथ सर्व करने के लिए एक मज़ेदार सी चटनी तैयार है। इसके बगैर chickenfry आपको अधूरा लगेगा, तो इसको ज़रूर बना लीजिएगा। इधर चिकन हमारा ठंडा हो चुका था, तो इधर हमें तेल को प्रॉपर गर्म करना है। एकदम अच्छा बढ़िया सा गर्म करने के बाद हमें इसमें चिकन को डालना है। तेल आपका तेज़ गर्म होना चाहिए इस पॉइंट पर, और एकदम तेज़ गर्म तेल में हमें चिकन इसमें डाल देना है और चालीस पचास सेकंड के लिए ही इसको इसमें छोड़ेंगे और बस साइड्स बदल देंगे ताकि ये हर तरफ से एकदम बढ़िया से क्रिस्पी हो जाए। लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, तेल आपका ना तेज़ गर्म होना चाहिए। इतना तेज़ भी नहीं हो कि बस डालते ही आपका चिकन जल जाए, लेकिन हाँ तेज़ गर्म होना चाहिए। बस चालीस पचास सेकंड के बाद आपको इसको निकाल लेना है। तो ऐसा करने से जो आपका चिकन होगा ना वो एक्स्ट्रा क्रिस्पी फ्राई होगा, एकदम कर क्रिस्पी कुरकुरा सा बनकर तैयार होगा। बाहर से इसकी जो लेयर्स हैं वो क्रिस्पी होंगी और अंदर से एकदम सॉफ्ट एंड जूसी होगा। और सर्व करने के लिए ऊपर से आप इसमें chat masala डाल लें, टेस्ट में चार चांद लग जाएंगे। और बस इस तरह से हमारा बहुत ही मज़ेदार Crispy Chicken Wings बनकर तैयार हैं। एकदम क्रिस्पी बनते हैं ये, अंदर से जूसी होते हैं। बाहर से आप इन्हीं Chicken Wings ऑर्डर करेंगे तो ये बहुत एक्सपेंसिव पड़ते हैं। घर पर बना लेंगे तो बहुत ही आसानी से बहुत ही मज़ेदार आपके Chicken Wings बनकर तैयार हो जाएंगे। तो ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझको अपने फीडबैक्स ज़रूर दीजिएगा आपके Chicken Wings कैसे बनकर तैयार हुए। और अगर आपको आज की ये डिश पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएँ तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।